Hello everyone, welcome back to another Q and A video. Guys, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं बहुत ही महत्वपूर्ण सवालों के ऊपर। जैसे कि आप लोगों ने थंबनेल में देखा, जनरल कैटेगरी स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप मिलती है नहीं IGNTU में, ठीक है। और NSP SSP both can be apply together और नॉट, और एप्लीकेशन जो डेट है उसको फर्दर एक्सटेंड किया जाएगा नहीं किया जाएगा, इस पर भी हम लोग बात करेंगे। एक्सपेक्टेड omnibus list का जो रिलीज डेट है उस पर भी हम लोग बात करने वाले हैं। बिसाइड गाइस, हम लोग बहुत सारे क्वेश्चन को इंक्लूड करेंगे और भी, तो आप लोग वीडियो को एंड तक देखिए। नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं NSP और SSP के ऊपर। Guys, NSP stands for National scholarship portal and SSP stands for state scholarship portal, ठीक है। क्या आप इन दोनों scholarship portal पर एक साथ अप्लाई कर सकते हो या नहीं कर सकते हो? देखिए गाइस, अगर आप S T S C O B C category से बिलोंग करते हो तो आप एलिजिबल दोनों के लिए हो, ठीक है। लेकिन जो NSP है उसका जो रिक्वायरमेंट है, परसेंटेज का रिक्वायरमेंट थोड़ा हाई रहता है, मैं बताऊंगा आगे वीडियो में आप लोगों को। लेकिन अगर आप SSP के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो कोई भी परसेंटेज की रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। अगर आप S T S C O B C category से बिलोंग करते हो तो आप SSP के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। लेकिन अभी आप लोगों के मन में डाउट होगा कि अगर हम एलिजिबल दोनों के लिए हैं तो क्या हम दोनों के लिए अप्लाई कर सकते हैं? जी नहीं गाइस, आप केवल एक ही scholarship portal पे अप्लाई कर सकते हो। इन केस अगर आप दोनों scholarship portal पे अप्लाई कर देते हो, मान लेते हैं आप दोनों scholarship portal के लिए एलिजिबल हो और दोनों अप्लाई कर देते हो, तो दोनों जो है ना रिजेक्ट कर दिए जाएंगे, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है ये बात, ठीक है। ओके गाइस, अब बात करते हैं जनरल स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप मिलती है कि नहीं, क्योंकि ये मोस्ट आस्क्ड क्वेश्चन में से एक है। तो चलिए गाइस, मैं आप लोगों को मोबाइल के स्क्रीन पे लेके चलता हूँ, ठीक है।
सो गाइस, ये रहा एक गाइडलाइन नोटिस स्कॉलरशिप के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होगे यहाँ पास government of India, ministry of human resource development, department of higher education, scholarship bureau, guideline है गाइस ये, ठीक है। और नीचे आप लोग देख पा रहे होगे central sector scheme of scholarship for college and university students, ठीक है। तो गाइस, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि जो सेंट्रल सेक्टर स्कीम जो होता है या फिर जो NSP होता है, National scholarship portal, उसके थ्रू हर एक कैटेगरी के स्टूडेंट को स्कॉलरशिप प्रोवाइड किया जाता है, चाहे आप S T, S C, O B C या फिर जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो, ठीक है। हर एक कैटेगरी के स्टूडेंट को स्कॉलरशिप दिया जाता है। लेकिन इसके लिए कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं, कुछ गाइडलाइंस होते हैं जो अगर आपके ऊपर अप्लीकेबल होता है तभी आप इसके लिए एलिजिबल होते हो, ठीक है। तो गाइस देख लेते हैं कि क्या क्या है इस नोटिस में, क्या है गाइडलाइन, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं।
तो गाइस सबसे पहले ऑब्जेक्टिव दिया गया है, जैसे कि ये जो NSP है इसका ऑब्जेक्टिव क्या है। तो गाइस जो मेरिटोरियस स्टूडेंट्स हैं जिनका फैमिली जो इनकम है बहुत लो है, उनको एक फाइनेंशियल असिस्टेंट प्रोवाइड करना इसका एक ऑब्जेक्टिव है, ठीक है। और स्कोप आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, एलोकेशन ऑफ स्कॉलरशिप आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, एलिजिबिलिटी जानना आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। गाइस यहाँ पास बताया गया है कि अगर आपके ट्वेल्थ में 80% से अधिक है, ठीक है, चाहे आप किसी भी स्ट्रीम से हो, ठीक है, और अगर आप किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी, कॉलेज या इंस्टीट्यूट से रेगुलर कोर्सेज कर रहे हो तो आप इसके लिए एलिजिबल हो, ठीक है, बताया गया है, आप लोग इसको पढ़ सकते हो, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पर बताया गया है, जैसे आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे, not availing benefit any other scholarship scheme including state run scholarship scheme, ठीक है। गाइस अगर आप स्टेट के थ्रू भी स्कॉलरशिप लेते हो तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं होगे, ठीक है। एट द सेम टाइम आप केवल एक ही स्कॉलरशिप को अवेल कर सकते हो या एक ही स्कॉलरशिप का बेनिफिट ले सकते हो, ठीक है। आप चाहे state scholarship ले सकते हो या फिर National scholarship ले सकते हो अगर आप दोनों के लिए एलिजिबल हो तो। लेकिन जो जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट हैं वो केवल NSP के लिए ही एलिजिबल होंगे। तो आप लोगों को एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पता चल गया होगा कि क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, ठीक है। यहाँ पास आप लोग देख पा रहे हो गाइस रेट ऑफ स्कॉलरशिप, ठीक है, ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। The rate of scholarship is Rs ten thousand per annum at graduation level for first three year of college and university courses. Guys आपके ग्रेजुएशन के दौरान आपको दस दस हज़ार रुपये का स्कॉलरशिप दिया जाएगा National scholarship portal के थ्रू, ठीक है। और अगर आप पीजी के लिए जाते हो पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए तो आपको बीस हज़ार रुपये पर एनम दिया जाएगा, ठीक है। तो और इसके अलावा बताया गया है पेरेंटल इनकम सेलिंग, ठीक है, तो ये भी आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पास आप लोग देख पा रहे होगे the parental income ceiling is less than Rs eight lakh per annum for all categories under the scheme. Guys अगर आप इस स्कीम के थ्रू स्कॉलरशिप लेना चाहते हो तो आपका जो फैमिली इनकम है, जो आपका फैमिली इनकम है वो एट लाख पर एनम से कम होना चाहिए। ये सभी कैटेगरी के लिए है, ठीक है, S T S C O B C सभी कैटेगरी के लिए है, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पास बताया गया है income certificate would be required for the fresh applicant only. Guys अगर आप फर्स्ट टाइम NSP के लिए अप्लाई करने जा रहे हो तो आपके पास इनकम सर्टिफिकेट का होना जरूरी है, ठीक है। तो ये था इसमें इंपॉर्टेंट, ठीक है। और इसके अलावा कुछ डॉक्यूमेंट जो आप लोगों के पास होने ज़रूरी हैं, आप लोग यहाँ पास देख पा रहे होगे, ठीक है। तो ये सारे डॉक्यूमेंट आप लोगों के पास होने ज़रूरी हैं, ठीक है। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। तो ये था गाइस इस वीडियो में आप लोगों को मैं यही बताना चाहता था, ठीक है।
आगे चलते हैं गाइस, आगे कुछ क्वेश्चंस के ऊपर और बात करते हैं।
नेक्स्ट क्वेरी है गाइस, क्या एप्लीकेशन डेट जो है फिर से एक्सटेंड किया जाएगा या नहीं किया जाएगा? तो देखिए गाइस, अब जो है ना एप्लीकेशन डेट को फर्दर एक्सटेंड नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो ये भी आप लोगों का डाउट क्लियर हो गया होगा। Last question but not the least, expected omnibus list merit list release date. देखिए गाइस, अगर बात करें ओमनीबस लिस्ट का, तो ओमनीबस लिस्ट जो है आपका एक ही दिन के अंदर जो है जारी कर दिया जाएगा, बिटवीन 15 टू 20 अक्टूबर, ठीक है। किसी भी एक दिन या दो दिन के अंदर आपके सभी कोर्सों का जो ओमनीबस लिस्ट है वो जारी हो जाएगा, ठीक है। विद इन 5 डेज, मतलब यार आप लोगों का वही 25 अक्टूबर तक ही आप लोगों का merit list जारी हो पाएगा, क्योंकि अभी आप लोग को पता है नवरात्रि चल रहा है और इसकी छुट्टी भी है, ठीक है। तो अभी सारे टीचर्स जो है ना अपने अपने घर को जा रहे हैं, ठीक है। तो अभी तो, अ, लेट होने वाला है इसमें और भी, ठीक है। तो वेट करो यार, अ, 25 तक आप लोगों का merit list आ जाएगा, ठीक है, अंडर 25, ठीक है, आ जाएगा, तो तब तक वेट कीजिए। And thanks for watching guys. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप लाइक ज़रूर कीजिएगा इस वीडियो को और शेयर कीजिए, ठीक है।